Class ninth N C E R T math, exercise है बेटा वन पॉइंट तीन, क्वेश्चन नंबर है चार। सबको दिख रहा है? हाँ चलो ठीक है। अब देखो समझो, जो दिया है सबसे पहले इसको हम कह रहा कि पी अपान क्यू के रूप में लिखिए, तो पहले हम क्वेश्चन लिख देते हैं zero point nine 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 dot dot dot, ये दिया है मतलब अनंत तक है। इसे हम क्या करेंगे बच्चों, पहले मान लेते हैं, लेट्स, आप लिखो माना, या इंग्लिश वाले लिख लें लेट्स, ठीक है। X equal zero point nine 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 dot dot dot, इसे आप क्या करोगे, लेट्स करोगे, मान लोगे, फटाफट मानो। उसके बाद क्या करोगे समझो, अगर इसमें एक अंक पर बार लगाए ना, क्यों भाई बार लगाए कि नहीं? अगर कोई डिजिट बार बार रिपीट हो रही इसका मतलब है वन डिजिट पे बार लगा है। अगर वन डिजिट रिपीट होता है बेटा तो ऐसी स्थिति में हम दस से दोनों तरफ गुणा करते हैं, मल्टीपल बाई टेन, हाँ लिख सकते हो मल्टीप्लाई बाई टेन हम लिखेंगे। हाँ इसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट मान लो, लिख लो समीकरण एक में दस से गुणा करने पर, तो समीकरण एक में दस से गुणा करेंगे दोनों तरफ तो ये बन जाएगा दस यक्स और ये nine point nine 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 dot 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 dot, equation number second. अब क्या करोगे बेटा, इक्वेशन नंबर सेकेंड से इक्वेशन नंबर फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, ठीक है। लिखो समीकरण दो माइनस समीकरण एक, समीकरण दो है दस यक्स बराबर nine point nine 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 dot dot dot, और ये है x equal zero point nine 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 dot dot dot. Clear? इनको सबट्रैक्ट करना बेटा, दिख तो सब रहा है ना? हाँ वेद प्रकाश बिल्कुल सही बोल रहे हो, तीन जैसे ही है। आ, कोई बात नहीं बाबू, चलो ठीक है, क्वेश्चन हटा देता हूँ अब मैं, क्योंकि अब जगह नहीं यहाँ पर। क्वेश्चन हट जा भाई, ए रुक जा यार, हट गया ना। चलो अब क्या करेंगे, इनको घटा लेंगे, बहुत ही सिंपल सा है। इसमें से सबट्रैक्ट होगा नौ एक्स आएगा, यहाँ पर सबट्रैक्ट होगा नाइन आएगा, और ये पॉइंट का सब जीरो जीरो हो जाएगा क्योंकि बराबर जीरो जीरो ही सब है, यानी नौ से नौ जाएगा, जीरो आएगा, नौ से नौ। फाइनल में साथी मेरे अगर हम बात करें तो यहाँ पर nine x equal nine, x equal nine upon nine, यानी यक्स का मान वन आएगा ना। अब आप लिखेंगे, देखिए ये आंसर तो सबका इतना आएगा, ये हो गया फाइनल। कह रहा था पी अपान क्यू के रूप में लिखिए ना, तो आप लिखेंगे आता नीचे लिख लो पी अपान क्यू का रूप बराबर one upon one, one upon one लिख दो, ठीक है। देखिए इतना वैसे कोई करा नहीं है ना करा जाता है, लेकिन आप लिख दोगे तो अच्छा है।
इसमें बेटा एक चीज और पूछा था क्वेश्चन में, देख लो एक बार स्क्रीन पर। कह रहा था क्या आप अपने उत्तर से आश्चर्यचकित हैं? देखो आश्चर्यचकित आप हैं या नहीं हैं ये सबका अलग अलग मामला है, आंसर तो सबका आएगा। ये ऊपर क्वेश्चन देख लो स्क्रीन पर, कह रहा था क्या आप अपने उत्तर से आश्चर्यचकित हैं? हम तो लिखेंगे हाँ, हाँ हम अपने उत्तर से आश्चर्यचकित हैं। क्यों? क्योंकि ये देखने में इतना बड़ा सा लंबा चौड़ा क्वेश्चन लग रहा था, बार बार वाला अजीब टाइप का, लेकिन इसका आंसर बनाया। ठीक है सीमा यादव भाई, बातचीत नहीं, कमेंट ना करिए, नंबर पे कांटेक्ट करिए, इंक्वायरी करिए। ठीक है, क्लियर। अब इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं बिटा के अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ता हूँ। फाइव नंबर, फाइव नंबर पे आगे बढ़िए, जल्दी करिए, फाइव नंबर पे आ जाओ भाई, दिखाओ फाइव नंबर क्वेश्चन दिखाइए, है नाइन नंबर है ये। चलिए फाइव नंबर देखो बच्चों, ये क्या कह रहा है, एक बार पढ़ो सभी ध्यान से, क्या कह रहा है पढ़ो एक बार, सुनो क्या कह रहा है, पढ़ो तो एक बार देखो तो। कह रहा है कि वन अपान सेवनटीन के दशमलव अंकों में प्रसार में अंकों की पुनरावृत्ति खंड में अंकों की अधिकतम संख्या क्या हो सकती है। यानी इसका जब हम लोग डेसिमल एक्सपेंशन करेंगे तो वो कितने डिजिट तक जा सकता है, ये आपको बताना है। कितने लोग बता लेंगे बोलो एक बार भाई सभी तो। चलिए मैं हल करके दिखाता हूँ, आओ चलो क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। देखिए साथियों, पहली बात तो आप लोग तरीका सीख गए हो, हम्म एक बार कोशिश करोगे, नहीं तो कोई बात नहीं, मैं बता रहा हूँ। ठीक है बेटा, हम्म समझो समझो इसको। सबसे पहले हम इसका दशमलव प्रसार करके देखेंगे, जब देखेंगे तभी तो पता चलेगा कितने अंक हैं। बोलो हाँ, वन अपान सेवनटीन का पहले हम दशमलव प्रसार करेंगे, आओ करते हैं। यहाँ लिखो क्वेश्चन नंबर पांच, वन अपान सेवनटीन। देखो इन्हें दो तीन पार्ट में करना पड़ेगा, याद रखना, क्योंकि ये बहुत लंबा जाएगा, आसानी से नहीं कटेगा। ठीक है, क्लियर। ये लोग परेशान करके रखे हैं, इनको हटाओ पहले। चलो आइए दशमलव प्रसार करते हैं। देखो साथी यहां से समझो कितने अंक का है ये हमें भाग करने के बाद ही पता चलेगा। सेवनटीन का भाग वन में करना है। सबसे पहले कितनी बार जाएगा सोचो, जीरो बार जाएगा ना भाई, सत्रह का भाग वन में जाएगा नहीं, तो ये हम जीरो बार ले जाएंगे। ऊपर ले जाएं, बगल में लिख लो, जीरो बार ले जाएंगे, यहाँ पे जीरो आएगा, बगल में थोड़ी आएगा। जीरो बार भाग ले जाओगे, यहाँ जीरो आएगा, घटाओगे वन आएगा। अब वन में तो भाग फिर नहीं जाएगा, वही होगा जो भी हुआ, बार बार तो जीरो लेने जाएंगे। अब हम ऊपर दशमलव बढ़ाएंगे, यहाँ पर जीरो उतारेंगे। बोलो क्या आप भाग जाएगा इसमें? आदित्य कैलकुलेटर से किए हो ना बबुआ, अब भी नहीं जाएगा ना, तो एक बार ऊपर जीरो बढ़ा लेते हैं, यहाँ पे जीरो और उतार लेते हैं। अब सत्रह का भाग जाएगा, सत्रह कितनी जाएगा, पचे ना, सत्रह छक्का एक सौ दो हो जाता है, सिक्सटीन ओ सॉरी सेवनटीन सिक्स जा वन हंड्रेड टू, तो फाइव बार जाएगा बाबू, ठीक है, फाइव बार जाएगा एट्टी फाइव, सबट्रैक्ट करोगे वन फाइव फिफ्टीन आएगा, ठीक है। एक बार जब डेसिमल बढ़ा लेते हैं तो हम बार बार जीरो उतार सकते हैं, उतार सकते हैं ना, तो हम एक जीरो यहाँ पे उतार लेंगे। अब एट बार जाएगा, पहाड़ा सबको आना चाहिए बीस तक कम से कम, तीस तक, है ना। तो सत्रह अट्ठे कितना होगा, कितना होगा भाई, आठ सत्ते छप्पन, आठ एक कम आठ और आठ पाँच तेरह, एक सौ छत्तीस ना। करके देखो एक बार फट से, चलो करो, घटाओ इसमें से, दस में से छह गया चार, ये चार, चार में से आ, तीन गया एक। देखो थोड़ा कहानी बड़ी हो जाएगी, ये बात आपको याद रखना बेटा, ठीक है, क्योंकि करना पड़ेगा इसे, चाहे जो भी हो जाए करना तो पड़ेगा, क्योंकि हमें निकालना है कि इसके दशमलव प्रसार में पुनरावृत्ति खंड में अंकों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है। ये करने के बाद ही दिखेगा, करो जल्दी जल्दी, कैलकुलेटर से नहीं करना है। फिर से एक जीरो उतारोगे, फिर से आठ बार जाएगा भैया, तो फिर से एक सौ छत्तीस आएगा बाबू, घटाओगे फिर चार आएगा, समझते जाओ। अब इसमें भाग नहीं जाएगा, फिर जीरो उतारेंगे, फिर भी भाग नहीं जाएगा, फिर नहीं जाएगा तो क्या करोगे आप, बोलो। हम्म करके देखो कितना जाएगा, जाएगा चौंतीस हो जाएगा ना, दो बार जाएगा, नीचे दिख रहा है, घटाने पर छह आएगा। फिर जीरो उतारोगे, दशमलव बढ़ाए हो तो जीरो उतरता जाएगा ऑटोमेटिक। सत्रह तिया इक्यावन, तीन बार जाएगा, घटाओगे नौ आएगा। अब लास्ट है, इसके नीचे इसको हम लगाएंगे तो यहाँ पे जगह नहीं है, सोलह अंक आएगा ना, सोलह अंक आएगा। अब नौ को हम फिर से अलग भाग दे लेंगे इधर साइड में, देखते जाओ, सत्रह से ही देना बेटा, ठीक है। तो एक बार तो जीरो हम यहाँ मुफ्त में उतार लेंगे, जीरो एक बार क्यों उतार लेंगे, यहाँ ही उतार लो, क्योंकि दशमलव एक बार बढ़ चुका है, दोबारा दशमलव नहीं बढ़ाएंगे जीरो के लिए, एक बार उतर गया। अब कितनी बार जाएगा करके देखो, पांच बार जाएगा, सत्रह पचे पचासी, घटाने पर पांच आएगा। फिर से एक जीरो उतार लेंगे, एक बार दशमलव बढ़ गया तो जीरो उतरता जाएगा। सत्रह तिया इक्यावन ज्यादा हो जाएगा, सत्रह दूना चौंतीस, घटा लो छः सोलह आएगा। फिर से एक जीरो उतार लोगे, अब भाई लंबा जाएगा ये, सत्रह नवैया नौ सौ तिरसठ और नौ एक कम नौ छह पंद्रह, एक सौ तिरपन, घटाओ से बनाएगा, फिर जीरो उतार लोगे। अब सत्रह का भाग कितना बार जाएगा, क्वेश्चन हटा दीजिए स्क्रीन से, क्वेश्चन गायब जाएगा ना इसमें। सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह चौका अड़सठ, पच्चे नहीं जाएगा, चार बार जाएगा। देखो कहानी आपको करनी पड़ेगी एग्जाम में भी, याद रखना अगर पूछा तो, नहीं तो याद किए रहना, वैसे करके दिखाना पड़ेगा। जल्दी जल्दी कैलकुलेशन अगर किए रहोगे तो पेपर में कर ले जाओगे, और तुम्हें पहाड़ा ही नहीं आता वहीं लटक जाओगे। हाँ तो पहाड़ा आना चाहिए, ठीक है ना भैया राजा। हाँ घटाने पर दो आया, जीरो उतार लिया, अब एक बार जाएगा, सत्रह एकम सत्रह, घटाने पर तीन आया ना। देखो फटाफट कितना आएगा, करते रहो भैया करते रहो। तीन आया ना, फिर से जीरो उतारोगे, अब दो बार तो जाएगा नहीं, फिर एक बार जाएगा। नीचे दिख रहा है ना, घटाओगे तो कितना आएगा, घटा लो जो आएगा ऊपर साइड कर लेंगे, ठीक है। घटा के देखो, सबट्रैक्ट करो, तेरह आएगा ना। अब इधर कर लेंगे अलग, घटाने पर तेरह आया नीचे। अब इसमें भी एक जीरो उतार लेंगे मुफ्त में, क्यों? क्योंकि ऊपर एक बार दशमलव बढ़ चुका है। ये हमारे कॉपी में इतनी जगह नहीं कि मैं नीचे तक एक लंबा करके जाऊं, इतना बड़ा कॉपी आती भी नहीं है, इसलिए इसका आधा आधा पार्ट हो रहा है अलग अलग, यहाँ तक यहाँ किया, फिर इधर किया, फिर इधर। अब फिर से सत्रह से भाग करो, सत्रह पचे पचासी, सत्रह छक्का एक सौ दो, सत्रह सत्ते जाएगा ना। हम्म कितना जाएगा भाई, करके देखो फटाफट। सत्रह सत्ते जाएगा एक सौ उन्नीस की नहीं? हाँ सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, फिर से ज्यादा हो जाएगा, तो सत्रह सत्रह एक सौ उन्नीस, सात सत्ता उनचास, सात एकम सात चार ग्यारह, दस में से नौ गया एक, ये बचा क्या दो, दो में से एक गया एक, फिर से जीरो उतार लो। कितनी बार जाएगा अब, छह बार जाएगा ना। सत्रह छक्का एक सौ दो, सूरज सोनकर, सत्येंद्र शर्मा, हाँ ठीक है बेटा कमेंट आ रहा है। छह बार जाएगा, फिर से घटाओगे आठ आएगा, फिर से जीरो उतार लोगे। कुछ लोग कह रहे होंगे कब तक ले जाओगे, जब तक हमारे इतना बड़ा बड़ा बचवा ना हो जाए दो तीन थी तब तक। चलो और देखते रहो कब तक ले जाते हैं। सत्रह पचे पचासी ज्यादा हो जाएगा, सत्रह चौका अड़सठ, दस में से आठ गया दो, सात, सात में से छः गया एक, बारह। फिर से करके देखो, फिर एक जीरो उतार लोगे, हाँ फिर एक जीरो उतार लोगे। अब सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस होता है ना, घटाने पर वन आया, यानी हम जहां से चले थे वहीं पर फिर आ गए। बोलो आ गए कि नहीं? हमने सेवनटीन का वन में भाग करना शुरू किया था भैया, लास्ट हमें फिर वन मिल गया। बोलो मिल गया ना? क्वेश्चन में क्या कह रहा था एक नजर देख लो पहले, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं क्वेश्चन दिखा देता हूँ। स्क्रीन पर क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन देखो बच्चों प्यार से देखो, क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, नीचे देखो, कह रहा है कि वन अपान सेवनटीन के दशमलव प्रसार में अंकों की पुनरावृत्ति खंड में अंकों की अधिकतम संख्या क्या हो सकती है। पुनरावृत्ति खंड का मतलब जो रिपीट होंगे डिजिट, वो मैक्सिमम कितने डिजिट होंगे जो रिपीट होंगे, गिन लो, गिन लो टोटल कितने होंगे, पीछे से ही गिनो। चार अंक यहाँ पर है और छह यहाँ पर है, दस हो गया, दो बारह, दो चौदह, दो सोलह, कितने अंक होंगे? सोलह अंक होंगे, सिक्सटीन होंगे, पांच पांच दस पांच पंद्रह सोलह। ये कौन बेवकूफ है? उत्कर्ष कह रहा है कि आप गलत लिखे हैं, सत्रह छह का एक सौ नौ, आप एक सौ दो लिखे हैं। बेटा पहाड़ा याद कर लो पहले राजा तुम, हाँ पहले तुम पहाड़ा याद कर लो। छह सत्ते बयालीस, छह कम छह चार दस, एक सौ दो ही होगा, एक सौ नौ नहीं होगा। पहाड़ा याद कर लो पहले तुम। चलो ठीक है, मिटाएं इसको, स्क्रीनशॉट लेना तो ले लो, मैं मिटा रहा हूँ। बेटा पहाड़ा याद कर लो, सत्रह छक्का एक सौ दो होता है, सेवनटीन सिक्स जा वन हंड्रेड टू होता है। बाल पक गए यही पढ़ते पढ़ते। हम्म इतने कॉन्फिडेंस के साथ कोई गलत बात भी नहीं बोलता जितना तुम बोल रहे हो। चलो अगला छठवां देखो, क्वेश्चन नंबर छह देखो स्क्रीन पर, पढ़ो क्वेश्चन सभी ध्यान से। क्या कह रहा है? कह रहा है पी अपान क्यू, जहां Q does not equal zero के रूप की परिमेय संख्याओं के अनेक उदाहरण लीजिए, जहां पी और क्यू पूर्णांक हैं, जिनका वन के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है और जिनका शांत दशमलव निरूपण यानी इनका जो है टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है। क्या आप ये अनुमान लगा सकते हो कि क्यू का कौन सा गुण अवश्य संतुष्ट करना चाहिए? बताइए, ये अनुमान लगा सकते हो कि क्यू का कौन सा गुण अवश्य संतुष्ट करना चाहिए? कुछ लोग इस क्वेश्चन में काफी कंफ्यूजन में होंगे, तो ये बताया जाए कि ना बताया जाए, क्या कह रहे हो आप लोग?
पूजा यादव समझ में आ रहा है? काजल, ऋषभ समझ में आ रहा है? हम्म देखो भैया पी अपान क्यू के रूप का अनेक एग्जाम्पल तुम बता सकते हो, वैसे भी परिमेय संख्या का उदाहरण बता सकते हो कि नहीं बता सकते हो ना? कोई भी नंबर ले लो जो रेशनल नंबर होना चाहिए, कर लोगे ना? इसको होमवर्क कर लेना छठवां, ठीक है, छठा होमवर्क कर लेना। सता नंबर में आ जाओ। देखो सता नंबर में इनको मैं क्या कहूं, कह रहा है कि तीन ऐसी संख्याएं लिखिए जिनके दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती हो। तीन ऐसी दशमलव संख्याएं बताओ जिनके डेसिमल एक्सपेंशन जो है वो नॉन टर्मिनेटिंग हो, नॉन टर्मिनेटिंग हो। बताओ, बता लोगे आप लोग? बोलो सतवां नंबर में। अरे भैया नॉन टर्मिनेटिंग वाला तो बहुत पढ़े हो ढेर सारा ना, करके देखो ना रिपीट हो ना कटे पिटे। देखो आ, पहली संख्या लिख लो अंडर रूट दो होगा, दूसरी संख्या अंडर रूट तीन लिख सकते हो, तीसरी संख्या आप पाई लिख सकते हो, ठीक है। इनके जो डेसिमल एक्सपेंशन होते हैं वो अनवसानी अनावर्ती होते हैं। इनके मान भी लिख लो अगर लिखना चाहो, मान लिख लो। इसको देखो लगभग इसका मान वन पॉइंट क्या क्या होता है, one point four one four. इसका मान क्या होता है, वन पॉइंट सेवन समथिंग होता है, करके देख लेना। इसका आप जानते हो थ्री पॉइंट वन फोर, और उसके आगे क्या होता है जानते हो, वन फाइव नाइन और डॉट डॉट डॉट। इनका कहीं कुछ अता पता नहीं लगता कभी। जिनको वर्गमूल जिनको वर्गमूल आता भाग विधि से वो कर लेंगे, ठीक है। जिनको भाग विधि से वर्गमूल करना आता है वो इन सारे मानों को निकाल लेंगे, क्योंकि भाग विधि से वर्गमूल में ही आ जाते हैं। ठीक है बबुआ, समझ में आ रहा है? सभी नए साथी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और क्लास को लाइक करना ना भूलें बाबू, ठीक है, आपकी जिम्मेदारी है, ये जरूर करना। हाँ पांच भी कर सकते हो, तीन ने पूछा था तीन लिख दिया। चलो आठवां नंबर में आ जाओ। कह रहा कि परिमेय संख्याओं पांच बटा सात और नौ बटा ग्यारह के बीच तीन अलग अलग अपरिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। आठवां नंबर तो बड़ा खतरनाक टाइप का है यार, अपरिमेय संख्या पूछ रहा है ये। सोचो और बताओ कौन कौन कर लेगा, ईमानदारी से बोलना। कर लोगे? क्यों भैया कर लोगे कि नहीं? हम्म कर लोगे कि नहीं? आठवां नंबर देखो, इसमें क्या है बच्चों, दोनों को पहले आप दशमलव रूप में बदल लो। दशमलव रूप में बदलने के बाद इनके बीच की संख्याएं लिख सकते हो। जैसे देखो मैं बता ही देता हूं, क्वेश्चन नंबर आठवां देख लो, पांच बटा सात और नौ बटा ग्यारह। देखो समझना, पांच बटा सात को अगर दशमलव में बदलोगे तो इतना आएगा लगभग फोर्टी टू सेवेंटी वन लगभग आएगा ना, फोर्टी टू और एट्टी फाइव समथिंग आएगा, ऐसे रिपीट होगा। ये कैसे आएगा पता है? भाग दे के देखो ना, अभी भाग देना इतना बड़ा बताया था, वैसे भाग कर लो, करके देखो। और इसका कितना आएगा, जीरो पॉइंट एट वन आएगा समथिंग। अगर यहाँ पर आप एक चीज ध्यान दो तो जीरो पॉइंट सेवन वन और जीरो पॉइंट एट वन इसके बीच में काफी स्पेस है कि नहीं भाई? Zero point seven two, zero point seven three, seven four, seven five, zero point seven six, zero point seven seven, zero point seven eight, zero point seven nine, zero point eight zero, फिर जीरो पॉइंट एट वन आएगा ना, है ना इतना स्पेस? हमें तो तीन ही पूछा है ना, तीन ही पूछ रहा है ना, तो आप लिख सकते हो, लिखो लिखो अतः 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 फाइव अपान सेवन व नाइन अपान इलेवन के बीच तीन अपरिमेय संख्याएं, तीन अपरिमेय संख्याएं इस प्रकार हैं। क्या बाकी वही सब लिख दो पूरा पूरा, ठीक है, लिख दो वही सब पूरा, इकहत्तर अट्ठावन नवासी तिहत्तर बयालीस नौ जीरो, लिखो फटाफट लिख लो। इनके बीच की संख्याएं लिख लोगे आप लोग, अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इनके बीच ये सभी आएंगे, ठीक है, कर लो, लिखो। देखो मैंने इसमें क्या किया जरा समझना, ये सेवन वन है ना, हाँ, ये फोर टू एट फाइव था ना, हमने क्या किया यहाँ फाइव कर दिया, एट नाइन कर दिया, मतलब कुल मिलाकर के इन्हीं के बाद की जो भी सीरियल में आती बहुत सारी संख्याएं लिख सकते हो, कोई इसमें लिमिट नहीं है, ठीक है। अपरिमेय में भी आप इसमें बहुत सारी लिख सकते हो, कुछ कुछ डिजिट चेंज करके। Seven three four two nine एक और भी आप लिख सकते हो इसी क्रम में, क्योंकि इन्हीं के बीच होनी चाहिए, बस ये ध्यान रखना है। ये सभी नंबर अगर आप ध्यान दो तो इसके बीच और इसी के बीच में है, देखो है ना, तो कोई भी आप तीन लिख सकते हो।
वाहिदुर रहमान समझ में आ रहा है? जयकरण कुमार, पहले अपना हाल देख लो बेटा, अपना देख लो। हम्म कक्षा दस का नया बैच PVR study app में अभी चल रहा है, मंडे से चलेगा। अगर आप चाहो तो जाके ज्वाइन कर लो। यूट्यूब पे अभी नहीं चलने वाला है। यूट्यूब पर अगर चलेगा तो बीस अप्रैल के बाद चलेगा, बीस अप्रैल या फिर पच्चीस अप्रैल तक कक्षा दस वालों का नया बैच, ठीक है, अभी नहीं चलने वाला है। चलिए हो गया, अगले बढ़े आगे। जयकरण भैया पढ़ाई कर लो बेटा, पढ़ाई कर लो। चलो नाइन नंबर में आ जाओ। नाइन में क्या कह रहा है, बताइए कि निम्नलिखित संख्याओं में, समझो यहाँ पढ़ो और देखो, समझो क्या क्या पूछ रहा है जरा देखो, समझो और बताओ। निम्नलिखित संख्याओं में कौन कौन संख्याएं परिमेय और कौन कौन अपरिमेय है, सोचो और बताओ कौन परिमेय है और कौन अपरिमेय है। वेद प्रकाश छह नंबर कर लेना ना। हम्म बात करने वालों को यहाँ ब्लॉक कर दिया जाता है। ये मेरा गला ऐसे करने पे दर्द कर रहा है क्यों? हाँ सो गया था उल्टा पुल्टा में लग रहा है ऐसे यहाँ बैठे बैठे। ठीक है, बहुत देर मत कीजिए, कहाँ देर हो रहा है। चलो पहला वाला देखो, नाइन नंबर का फर्स्ट देखो बेटा, अंडर रूट ट्वेंटी थ्री, ये परिमेय है कि अपरिमेय है बोलो? क्या है ये? ये एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, इसलिए ये इरेशनल है। क्या है ये? इरेशनल है, इसे हम कह सकते हैं ये अपरिमेय है। बेटा सेकंड नंबर देखो, under root two two five, तुम्हें पता है हमें भी पता है, इसका वर्गमूल निकल जाएगा, कितना आएगा? पंद्रह आएगा ना, पंद्रह आएगा ना, तो ये क्या हो जाएगा? इक्वल परिमेय हो जाएगा। थर्ड पार्ट देख लो राजा, स्क्रीन तुम्हें दिख रही ना, दिख रही ना? थर्ड पार्ट जीरो, ये ना इतना दिया है, क्वेश्चन नीचे दिख रहा है स्क्रीन पर। देखो बेटा ये भी परिमेय हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि इसमें लिमिट है, इसके आगे ये नंबर नहीं जा रही है, बढ़ नहीं रही इसके आगे, है ना। तो इसको भी कर लो आप, ये भी परिमेय है, ये भी क्या है? परिमेय है, परिमेय है। और ऐसे ऐसे सब कर लो फिर, परिमेय परिमेय इतना तो जानबे करते हो, अब कुछ नहीं बताना है। हम्म कर लो। तीसरा में कुछ डॉट डॉट नहीं है। Four seven eight four seven eight. चौथा क्या है? चौथा तो अपरिमेय जा रहा है मुझे लग रहा है। पांचवा one zero one double zero फिर वन ट्रिपल जीरो, बढ़ता बढ़ता जा रहा है ये। चलो ठीक है, सभी कर लोगे ना? हम्म, कोई दिक्कत नहीं किसी को। तीसरा अपरिमेय है कि परिमेय है बताओ, करके देखो फटाफट। आपका ये खत्म हो गया चैप्टर, ये चैप्टर खत्म हो गया। अगला चैप्टर चलो खोलो, ओपन करो। One point four, one point four, one point तीन खत्म हो गया। चौथा और पांचवा जो लोग परेशान है बेटा देखो इसका कोई एंडिंग पॉइंट नहीं है, डैश डैश है, डॉट डॉट ना, ये अपरिमेय है। पांचवा भी अपरिमेय है, पहला पांचवा और चौथा ये अपरिमेय है, दूसरा तीसरा परिमेय है, बस दूसरा तीसरा परिमेय है, ठीक है। शशि कुमार कमेंट तुम्हारा जा रहा है बेटा, परेशान ना करो, नहीं तुम्हारे जैसे लोगों के यहाँ ब्लॉक कर दिया जाता है, ठीक है, क्योंकि पढ़ाने नहीं देते, ये डंडा किए रहते हैं। मेरा नाम ले लो, मेरा नाम ले लो, नाचो नाम लेके मेरा, डांस करो। तो आपका वन पॉइंट तीन खत्म हो गया। और वन पॉइंट फोर में देखो बड़ा अजीब टाइप का क्वेश्चन है, सबका कमेंट आ रहा बेटा, सबका आ रहा है भाई चौहान तुम्हारा भी आ रहा है, सबका कमेंट आ रहा है। अब ये मत पूछो एक एक कि मेरा कमेंट आ रहा, मेरा आ रहा, मेरा आ रहा है, नहीं तो कहो मैं ना पढ़ाऊं, तुम ही लोग का नाम लू खड़े होके ऐसे डांस करूं आराम से। हाँ देखो शकल मेरी देखो बस, या तो पढ़ लो, या तो पढ़ लो, या तो कहो मैं तुम लोग का नाम लेके डांस करूं यहीं पे। तो वन पॉइंट तीन खत्म हो गया, वन पॉइंट फोर कल पढ़ाएंगे नया एक्सरसाइज, उसके पहले थोड़ा सा अभ्यास कर लो आप लोग, क्योंकि पढ़े हो, हाँ अभ्यास कर लो इधर साइड में। ये बताओ मुझे, ये thirty five point seven nine ये रेशनल नंबर है कि इरेशनल है बोलो। अब अभ्यास कर लो, एक्सरसाइज खत्म हो गया वन पॉइंट तीन। रेशनल है कि इरेशनल है बोलो। कल वन पॉइंट फोर पढ़ाएंगे नया एक्सरसाइज। जयकरण ठीक है, मनीष राइडर, सत्येंद्र वर्मा ठीक है, बोलो बोलो बोलो, रेशनल है कि रेशनल है बताओ ना। एक क्वेश्चन और बताओ, नब्बे अंश के कोण को क्या कहते हैं और तीन सौ साठ अंश के कोण को क्या कहते हैं?
ऋषभ राज, आकांक्षा पाल, पूजा यादव, अभय चौहान, सूरज सोनकर, विशाल पाल, बोलो ना। क्वेश्चन नंबर डाल के बोलो। ये फर्स्ट क्वेश्चन है, ये बेटा सेकंड है, ये थर्ड नंबर है। क्वेश्चन नंबर फोर बोलो, जीरो पॉइंट फाइव नाइन का मान क्या होगा? फोर नंबर बताओ वेद प्रकाश। देखो वन पॉइंट तीन तक खत्म हो गया, वन पॉइंट फोर कल पढ़ाएंगे, ठीक है। अब इसमें वन पॉइंट फोर हम खिचड़ी नहीं करेंगे। वन पॉइंट फोर वैसे तो लेंस और काफी इसमें औजार लगेंगे, ये हमें लगता है यहाँ नहीं हो पाएगा, उसका वीडियो बनाना पड़ेगा अलग से। हम्म ये अभय को ब्लॉक करो भाई, इसको ब्लॉक करो तुरंत, तुरंत ब्लॉक करो, दोबारा अनब्लॉक ना करना कभी इसे। पांचवा नंबर देखो, ध्यान से देखो, अंडर रूट हंड्रेड, ये रेफनल है कि रेफनल है? ये रेफनल है कि इरेफनल है बोलो? ठीक है जी माइंड विक्रम सॉरी विकास, पूजा यादव, ठीक है पूजा सही है आपका आंसर। और कोई एनीवन? एक अभी बात कर रहा था बड़ा ज्यादा ज्यादा, कहाँ गया वो? पूछ रहा था पूजा कहाँ से हो तुम, बता दो ना, बड़ी परेशानी है। गीता इंग्लिश मानी बोलो, यही तो प्रॉब्लम है गीता, हमने का इंग्लिश नहीं है, हिंदी मीडियम क्लास है भैया, ये इंग्लिश वाले सब भाग जाएंगे, ये अभी इनको माछी लगेगी जहाँ इंग्लिश में बोला। सही बात तो ये इंग्लिश मुझे खुद नहीं आता है और हिंदी में पढ़ाता हूँ, लेकिन हाँ परिमेय संख्या को रेशनल नंबर बोलते हैं, अपरिमेय को इरेशनल नंबर बोलते हैं, ठीक है। तो इंग्लिश में बता रहा हूँ, इसको क्या बोलते हैं? तीन सौ साठ अंश के कोण को अधिक कोण बोलते हैं, जिसे इंग्लिश में कंप्लीट एंगल कहा जाता है। नब्बे अंश के कोण को समकोण बोलते हैं, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Right angle. ठीक है, ठीक है, हाँ सही है ना। चलिए फिर चलते हैं, आज के लिए इतना ही।